Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले Bed Entrance Exam 2022 के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जीएस के, जिसे समान ज्ञान बोला जाता है। तो इस वीडियो में 50 क्वेश्चनों को देखेंगे हम लोग, और 50 क्वेश्चन में जो आपका टारगेट रहना चाहिए वो 25 प्लस का रहना चाहिए। यदि आप इन 50 क्वेश्चनों से 25 प्लस टारगेट बिल्कुल सही जा रहा है, 25 प्लस क्वेश्चन कर देते हैं, तो आप समझ लीजिए कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एक सीट पक्की मिलने वाली है। तो सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। और आपकी जो क्लास का टाइम टेबल रह रहा है, आपको सभी को पता होगा कि जो टाइम टेबल है वो आपका जीएस का जो होता है वो छः बजे से होता है। जीएस का छः बजे से आपको क्लास मिल जाती है, और वहीं आठ बजे से आपको मिलती है रीजनिंग की क्लास, और वहीं मिलती है बेटा साढ़े नौ बजे से हिंदी की क्लास। तो आप तीनों क्लासों को अटेंड करिए डेली, आप किसी भी ग्रुप से क्यों ना हो, चाहे आप आर्ट ग्रुप से हो या फिर साइंस ग्रुप से, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये तीनों आपके लिए कंपलसरी है, आपको पढ़ना पड़ेगा। अब मैं आपको सभी छात्रों से कहना चाहूँगा, पहला क्वेश्चन आपके सामने है और इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग क्या रहने वाला है। गुजरने वाली हवा बता, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा बताओ। <clears throat> यहाँ बोला गया है चांदी हवा में, यहाँ कह रहा है देखो चांदी हवा में डॉट डॉट की उपस्थिति के कारण संचारित हो जाती है। तो किसकी उपस्थिति के कारण वो संचारित हो जाती है, आपसे पूछा गया है। तो चांदी हवा में क्या होता है, हवा तो ऑक्सीजन होता ही, आप समझ सकते हैं, तो ऑक्सीजन तो वैसे नहीं होगी, तो कार्बन कह सकते हैं हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण क्या होती है, यदि चांदी में, चांदी क्या है हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड है उसकी उपस्थिति में जो चांदी होती है वो क्या होता है, संचरित हो जाती है। ठीक है, तो याद रखना चांदी हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण संचरित हो जाती है। तो ऑप्शन में जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा, बी is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला, कमेंट सेक्शन में सभी लोग देंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला। निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है, निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है आपको बताना है। रेडियोधर्मी एलिमेंट कौन सा है इसमें ये बताना है, सब लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। रेडियोधर्मी एलिमेंट कौन सा है, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देने वाले हैं। यूरेनियम, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है यूरेनियम बिल्कुल राइट होगा। यूरेनियम क्या है, एक रेडियोधर्मी कह सकते हैं एलिमेंट है। और साथ ही इसकी बात की जाए ये कौन से एलिमेंट के अंतर्गत आता है यूरेनियम, तो आप सभी कहेंगे ये एंटीनाइड एलिमेंट कहलाते हैं, एंटीनाइड एलिमेंट जो होते हैं। ठीक है, और इसके परमाणु भार की बात की जाए तो उसका परमाणु भार होता है 238। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहाँ देखो बोला गया एक संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है। एक संवैधानिक, देखो आपने जो आर्टिकल 12 से लेकर आपने पढ़े होंगे, आर्टिकल 12 से लेकर जो 35 तक आर्टिकल है वो हमारे मौलिक अधिकार को निरूपित करते हैं। और वहीं एक संवैधानिक जो उपचार का अधिकार है वो आर्टिकल 32 के तहत आता है। और ये अंबेडकर जी ने कहा था कि आप इसके तहत यदि हमारे मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं। तो वो कौन सा है, तो देखो संवैधानिक उपचारों का अधिकार क्या है, वो है हमारा मौलिक अधिकार। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देने वाले हैं, क्या रहेगा बताओ। चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। चौथे क्वेश्चन का, निम्नलिखित में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? ऐसा कौन सा पाचन अंग है जिसमें अम्ल होता है? <clears throat> बताइए, सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। इसका आंसर क्या रहने वाला है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में देने वाले हैं, क्या रहेगा इसका आंसर बेटा, इसका आंसर क्या रहने वाला है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे, क्या रहेगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, निम्नलिखित में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? किस पाचन अम्ल अंग में अम्ल होता है? तो सभी लोग कमेंट सेक्शन में आएगा वो अमाशय होता है। जिसका भी ऑप्शन नंबर ए आया है परम सत्य आंसर होगा, ए इज राइट होगा, ठीक है, ए इज राइट होगा, अमाशय क्या होगा। और यदि आपको पता होगा इसमें जो कह सकते हैं गैस्ट्रिक जूस वगैरह निकलता है अग्नाशय से, और इसमें ही अमाशय में क्या होता है, स्टोमच जिसे बोलते हैं, इसमें ही एच सी एल होता है, इसमें ही एच सी एल होता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। यहाँ आपको क्या रहने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर बेटा, आपका 25 प्लस टारगेट है 50 में से, तो आपको कोई आ, मतलब आपको सीट लेने से कोई रोक नहीं सकता। यहाँ बोला गया पाक जल कह सकते हैं जल डमरू जो डमरू मध्य है उस तथा जो मन्नार की खाड़ी है, ठीक है, उसके द्वारा जो निर्मित कह सकते हैं तंग समुद्रीय जलमार्ग के कारण इसमें से कौन सा देश भारत से अलग स्थित है? तो भारत से कौन सा देश है जो अलग स्थित है, आपको ये बताना है। मन्नार की खाड़ी के कारण है, सभी लोग बताएंगे। बताओ समुद्री मार्ग के कारण क्या हुआ है, मन्नार की खाड़ी द्वारा जो निर्मित तंग समुद्रीय जलमार्ग है उसके कारण क्या हुआ है, भारत से एक देश अलग है, वो है श्रीलंका। आपको पता होगा श्रीलंका सबसे अलग होगा, ठीक है। इस तरीके से, इस तरीके से हमारा भारत चित्र बना हुआ है इस तरीके से, और यहाँ जो श्रीलंका टंगा हुआ है, तो ये चीज आपको देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहना, छठे क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे, क्या रहेगा। छठे क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में सभी लोग देंगे, क्या रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशा है, रेशे के रूप में जाना जाता है? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशे के रूप में जाना जाता है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में सब निम्नलिखित में कौन सा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशों के रूप में जाना जाता है? बताइए सबसे मजबूत जो प्राकृतिक रेशा है वो कौन सा है? कमेंट सेक्शन में सब लोग आंसर देंगे। निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशे के रूप में जाना जाता है? बताओ। बहुत मस्त क्वेश्चन है यार, बताओ। आप सभी जानते हैं रेशम सबसे ज्यादा मजबूत होती है, आप जानते हैं सबसे ज्यादा रेशम मजबूत होती है और यही प्राकृतिक रेशा है रेशम। ऑप्शन नंबर जिसने दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, प्रकाशिक फिल्टर का उद्देश्य क्या होता है? बताइए प्रकाशिक जो फिल्टर होता है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? बताओ सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे फटाफट। मैं देखता हूं आपकी तैयारी कितनी फास्ट ली है। बताइए यह बोला है प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या होता है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी बिल्कुल राइट होगा। विभिन्न रंगों के प्रकाश का संचारण या फिर समावेशन करना ये प्रकाशीय फिल्टर का कारण होता है। आपको पता होगा जब प्रकाश फिल्टर होकर आता है तो किसके कारण होता है? आप होते जो ओजोन परत है ऊपर उसके कारण आता है, समझ रहे हो? <clears throat> ठीक है ना, बिल्कुल सही। और नीचे चलते हैं और इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां आपसे नमा क्वेश्चन बोला गया है, इस क्वेश्चन का आप सभी लोग देंगे। जो बिरजू महाराज किस विधा के सुप्रसिद्ध प्रतिपादक थे? तो बिरजू महाराज थे वो कौन से विधा के सबसे प्रसिद्ध प्रतिपादक थे? आप सभी लोग बताएंगे। <clears throat> देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कौन देता है सबसे पहले।
बिल्कुल राइट। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी कथक, बिल्कुल राइट हो जाएगा। कथक जिसका भी है बिल्कुल राइट है। आप केवल ये देख लीजिए, मैं आपसे जो बोल रहा हूं कि 25 क्वेश्चन यदि आपके प्लस जा रहे हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप बहुत अच्छे खेल रहे हैं और आप Bed Entrance Exam में 100% गवर्नमेंट सीट लेंगे, ये पक्का हो गया। यहां देखो 10वां क्वेश्चन आपके सामने है, पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश कैसा प्रतीत होता है? आपको बताना है पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में। देखो पृथ्वी के पृथ्वी के वायुमंडल की उपस्थिति में जो आकाश होता है वो कैसा दिखाई देता है? तो आप जो आकाश कहोगे ना वो कैसा काला दिखाई देता है। और ये किसके प्रकीर्णन के कारण? यदि क्या है वायुमंडल पर यदि वायुमंडल नहीं होगा पृथ्वी पर तो जो आकाश दिखाई देगा वो काला दिखाई देगा, वो भी प्रकीर्णन काला दिखाई देगा। लेकिन वायुमंडल जब वायु होती है और प्रकीर्णन जब होता है तो हमारा आकाश होता है वो नीला दिखाई देता है, ये आपको पता है। तो जब भी प्रकीर्णन के कारण, जैसे कभी पूछ ले कि आकाश कैसा दिखाई देता है वायुमंडल की अनुपस्थिति में, यदि वायुमंडल उपस्थित ना हो तो, यदि वायुमंडल उपस्थित है तो वो नीला दिखाई देगा, यदि अनुपस्थिति की बात दिखाई दे तो काला दिखाई देगा। इस बात को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? वो भी प्रकीर्णन के कारण होता है। देखो यहां बोला गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी वो कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? सब लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। बिल्कुल ठीक है, एनी बेसेंट, जिसका नहीं ऑप्शन नंबर आया है सी, बिल्कुल राइट रहने वाला है। और ये जो बनी थी वो बनी थी 1917 में, 1917 में बनी थी। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहां बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम निर्धन स्त्रियों का उधार आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। उधार का मतलब होता है ऋण, जिसने कर्जा लिया है, जिस ऋण लिया है, जिस स्त्री ने, जो निर्धन स्त्री है और उसने कर्जा ले रखा है और उसकी आवश्यकताओं को पूरी करने के लिए वो कौन सा कोष है जो महिलाओं की मदद करता है, आपको ये बताना है। तो वो है राष्ट्रीय महिला कोष। वो होता है राष्ट्रीय महिला कोष होता है जो निर्धन होती है, जो महिलाएं होती है उनकी जो आवश्यकता पूर्ति, उसकी आवश्यकता की पूर्ति करता है, वो होता है राष्ट्रीय महिला कोष। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे क्या रहने वाला है। यहां बोला गया भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक लेखा जोखा संबंधित रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करता है? जो महालेखा जिसे कैग बोलते हैं ना, कैग, कैग बोलते हैं, कैग किसको, देखो जो संसद में जो भी लिखेगा, जो भी काम होता है वो पूरा लिखा जोखा किसको ट्रांसफर किया जाता है, तो वो किया जाता है राष्ट्रपति को दिया जाता है। जितने भी एक साल में कितना काम हुआ, कितना धन हुआ, कैसे गया, क्यों गया, किस लिए गया, कहां खर्च हुआ, कब आया, तो वो सब राष्ट्रपति को रिपोर्ट सौंपता है महाकैग और नियंत्रक। याद रखना भारत के राष्ट्रपति को रिपोर्ट सौंपते हैं, इस बात को आपको याद रखना है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है कमेंट सेक्शन में सभी लोग देना कि यहां बोला गया है, ध्यान से देखिए, यहां बोला गया है प्रथम बौद्ध जो परिषद महा कहाँ आयोजित किया गया था आपको बता रहे, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुआ था या फिर कहाँ किया गया था, बात वही है। तो समय याद रखना, जब गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी उसके बाद में ये आयोजित किया गया था, वो किया गया था राजगृह में। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा, जिसने बी दिया है परम सत्ता आंसर होगा चौदह का बी राजगृह में किया गया। और राजगृह कहाँ है बेटा? ये बिहार में है। कहाँ ये? ये बिहार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है कमेंट सेक्शन में सभी लोग देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है कमेंट सेक्शन में सभी लोग देंगे। यहां बोला गया है पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन कहां होता है। देखो पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन कहां होता है आपको बताना है। पश्चिमी और पूर्वी घाटों का मिलन होता है वो कहां होता है? बिल्कुल सही है। देखो पश्चिमी और पूर्वी घाटों का जो मिलन होता है वो होता है नीलगिरी पहाड़ियों पर, ठीक है। तो नीलगिरी पहाड़ी देख सकते हैं, नीलगिरी की पहाड़ियों में होता है, ठीक है। और ये, ये जो नीलगिरी पहाड़ियां हैं वो कितनी ऊंचाई पर हो तो आप सभी बताएंगे जो उसकी ऊंचाई वो छब्बीस सौ छह, <clears throat> छब्बीस सौ सैंतीस मीटर ऊंची है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो याद कभी भी आ जाए कि पूर्वी, पश्चिमी और पूर्वी घाटों का जो मिलन होता है वो नीलगिरी पहाड़ियों पर होता है, ठीक है, इस बात को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवाहन साम्राज्य के सं, जो सम, कह सकते हैं संस्थापक थे वो कौन था, आपको ये बताना है। सातवाहन जो साम्राज्य था उसके संस्थापक की बात की जा रही है वो कौन थे? जिसने भी दिया है सिमुख बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। जिसने भी बी दिया है परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां बोला गया है राष्ट्र भा, देखो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन किसके कहां के सत्र में हुआ था, किसके और कहां के सत्र में हुआ था, ये आपसे पूछा गया है। तो आपको ये पता है जो भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम विभाजन हुआ था वो सूरत में हुआ था। और इसमें जो दो दल थे आपको पता होगा, दो दल का नाम था, एक था गरम दल एक था नरम दल, और दो दोनों में अलग अलग हो गए थे, उस समय विभाजित हुआ था सूरत में। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी परम सत्ता आंसर होगा, सी इज राइट होगा। और ये कब हुआ तो आप कहोगे उन्नीस सौ सात में हुआ था, उन्नीस सौ सात में, उन्नीस सौ सात में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सभी कमेंट सेक्शन में देंगे क्या रहने वाला है बताइए। कह रहा है किस सुपरफास्ट रेलगाड़ी के ईयर जो कंडीशन डिब्बों में ब्रेल सिग्नलों की सुविधा होती है। ब्रेल सिग्नल वो कहते हैं जिसमें क्या होता है कि आपको ये बताया जाता है ये सीट विकलांग की है, ये सीट इसकी है, इसमें सब कुछ बताया जाता है। खुद वो कंप्यूटर को बोलता है कि भाई ये आपकी सीट है, ये आप इतने नंबर पे बैठ जाइए, लेफ्ट मुड़िए राइट मुड़िए, सब कुछ बताता है। मतलब विकलांग अंधे इंसान को भी वो रास्ता दिखाता है, वो डिब्बा ऐसा होता है। वैसा कौन सा है तो आप जानते हैं वो है पुरुषोत्तम एक्सप्रेस, उसमें ये चीज सारी सुविधाएं होती है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहां बोला गया है जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन कर देती है। जो जैव उर्वरक नाइट्रोजन को किसमें परिवर्तन, देखो जैव उर्वरक जब हम धान गेहूं में जैव जब जब कोई नाइट्रोजन डालते हैं, नाइट्रोजन डालते हैं, ठीक है, हम देखो नाइट्रोजन एन टू आप जानते हैं छियालीस परसेंट होती है यूरिया में, यूरिया में छियालीस परसेंट नाइट्रोजन होती है। जब हम गेहूं धानों में बोते हैं ऐसे करके, मैं खुद बोलता हूँ यार, मेरी खुद भी फार्मर हूँ, हो सकते हो कि मैं भी कुछ खेती करता हूँ, जानता हूँ उसके बारे में।
तो जैव उर्वरक जो नाइट्रोजन को बोलते हैं तो वो अमोनिया में ट्रांसफर कर देता है उसको, अमोनिया में। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्य आंसर होगा बी, ठीक है। तो याद रखना जो <coughs> ठीक है, और जैव उर्वरक नाइट्रोजन को किसमें परिवर्तित कर देता है, अमोनिया में परिवर्तित कर देता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है क्या, बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, सब लोग कमेंट सेक्शन बताइए। बीसवें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। यहां बोला है शिवा थापा का संबंध निम्न में से किस खेल से था। देखो जो शिवा थापा था ना वो मुक्काबाज में एक्सप्रेस था, मतलब क्या है कह सकते हैं, क्या बोलेंगे, मुक्काबाजी से बोलते हैं, क्या बोलते हैं मुक्काबाजी को, बॉक्सिंग बोलते हैं ना, मुक्काबाजी में प्रसिद्ध था। तो बहुत ही बढ़िया ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्ता आंसर होगा। बॉक्सिंग में वो कई बार तो उसने पदक जीत चुके हैं, बहुत ज्यादा पदक जीते थे इसने, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे आप सभी लोग। <coughs> 2015 में इसने सिंगापुर सिंगापुर में 2010 में जीता था, 2015 में और 2010 में दोनों बार जीता है, ये बहुत ज्यादा बहुत पॉपुलर था, याद रखना इसको कभी भी आ जाए। ये शिवा थापा था, शिवा थापा जब भी याद रखना, शिवा थापा जो बॉक्सिंग में सबसे बेस्ट था, ठीक है। और इसको मैं थोड़ा सा नॉलेज बता देता हूँ जो, ठीक है। और 2012 में इसने ग्रीन कालीन ओलंपिक भी में हिस्सा लिया था 2012 में। 2015 में, 2010 में इसने क्या किया था, रजत पदक जीता था, आ, आ, कह सकते हैं वो भी सिंगापुर से। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इक्कीसवां क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इक्कीसवां क्वेश्चन बोला कि भारत में गेंडे का, जो गेंडे का प्राकृतिक निवास कहां कहा जाता है। भारत में जो गेंडा है ना, सबसे ज्यादा जो गेंडा, एक सींग वाला गेंडा को प्रसिद्ध बोला जाता है भारत में, वो है काजीरंगा नेशनल पार्क के अंतर्गत पाया जाता है। काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क ये असम में है, याद रखना ये असम में है, ठीक है। काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है बेटा, असम में है, असम में तो है काजीरंगा नेशनल पार्क, असम में ही होगा, असम में ही होगा, ठीक है। काजीरंगा जो नेशनल पार्क है वो असम में है, ठीक है, असम राज्य में है, और जिसमें एक सिंग, एक सिंग वाला जो गेंडा पाया जाता है इसमें। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा, असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो ये बोला गया है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। यहां बोला गया है वह सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांति कौन थे जो ब्रिटिश खेल में तिरसठ रनों को, ठीक है, तिरसठ दिनों को भूख हड़ताल, ऐसे बोला गया है, वह सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांति क्रांतिकारी कौन थे जो ब्रिटिश जेल में तिरसठ दिन को भूख हड़ताल के दौरान मर गए थे। मतलब तिरसठ दिन तक उन्होंने भूख हड़ताल की और उसके बाद में वो मर गए थे। बताओ वो क्या था, उनका नाम बताना है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बताएंगे क्या रहने वाला है। जतीन दास थे, जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां बोला गया है कार्बन डाइऑक्साइड जिसे CO2 बोला जाता है के अलावा अन्य ग्रीन हाउस गैस कौन सी है। देखो कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा ग्रीन हाउस इफेक्ट गैस कौन सी है आपको बताना है।
तो आपको पता है सबसे ज्यादा आपको जानते हो, आप जानते हो CO2 होती है एक ग्रीन हाउस इफेक्ट, एक होती है C H, C H four ammonia होती है, और एक होता है हमारा सी एफ सी। ये आप देख रहे हैं ये तीन गैसें होती हैं जो ग्रीन हाउस गैसें होती हैं। तो आप जान सकते हैं इसमें ऑप्शन सी एच फोर दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा, ठीक है, मीथेन। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहां बोला गया है कि भारत की राष्ट्रीय आय का जो संकलन कौन करता है? भारत की जो राष्ट्रीय आय होती है उसका संकलन कौन करता है, बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? भारत की राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देने वाले हैं। जिसने भी कहा है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है, केंद्रीय संख्यांकी संगठन करता है भारत की राष्ट्रीय आय का संकलन। कौन करता है? केंद्रीय संख्यांकी संगठन। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी परम सत्य आंसर होगा डी, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना की गई थी, इस बात को याद रखेंगे। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना, दो मई उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापना, और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, ठीक है, नई दिल्ली में स्थित है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, यहां बोला सत्यमेव जयते किस शब्द किस उपनिषद से लिया गया है, आपको बताना है सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है, उपनिषद कौन सा लिया गया है? तो आप कहेंगे बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? मुंडक से लिया गया है, मुंडक उपनिषद से लिया गया है। जिसने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देने वाले हैं। सत्ताईसवें क्वेश्चन, जब ग्रेफाइट चट्टान रूपांतरित होती है तो उसे क्या वो क्या बनता है? जब जो ग्रेफाइट चट्टानें होती हैं वो रूपांतरित होती हैं तो उनसे क्या बनता है, आपको ये बताना है। तो उन चीजों से क्या बन सकता है? संगमरमर बनता है, स्लेट बनती है, या फिर नाइस बनता है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी नाइस बनता है। ऑप्शन नंबर जिसने बी दिया है परम सत्य आंसर होगा, बिल्कुल ठीक है ना, बी बिल्कुल ठीक है ना, नाइस बनता है, बिल्कुल राइट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखो ग्रेफाइट एक अग्निय कह सकते हैं अग्निय चट्टानें होती हैं, जो ग्रेफाइट चट्टानें होती हैं वो अग्नि चट्टानें होती हैं, और नाइस एक कह सकते हैं एक कलांतरित चट्टान का प्रकार होता है। नाइस एक कलांतरित चट्टान का प्रकार होता है, जब पिघल के जब नीचे आता है तो वो कलांतर बन जाता है भाई, ठीक है, ये बोला गया। Option number B is right होगा, नाइस बोला जाता है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन को निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत है? ऊर्जा का सबसे बड़ा अच्छा स्रोत क्या होता है आपको बताइए। ऊर्जा का सबसे अच्छा स्रोत क्या होता है? वाणिज्यिक मतलब होता है सबसे बेहतर स्रोत आपसे पूछा गया है। ऊर्जा का सबसे बेहतर स्रोत क्या होता है? ऊर्जा का कह सकते हैं वाणिज्यिक स्रोत क्या होता है आपसे पूछा गया है। ऊर्जा का वर्गीय स्रोत प्राकृतिक गैस में की बात की जाए तो प्राकृतिक गैस सबसे ज्यादा होती है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। कुछ लोग सूर्य बताते होंगे, इसका सूर्य नहीं होगा बेटा, ठीक है। जैसे कि वर्ग देखो वाणिज्यिक स्रोत की बात करें, ऊर्जा का जो वाणिज्यिक स्रोत जो होता है जिसमें आपको कोयला आ जाता है। वाणिज्यिक स्रोत कौन कौन से होते हैं? कोयला होता है, ठीक है, और साथ ही साथ प्राकृतिक गैस होती है, विद्युत होती है, ये वाणिज्यिक स्रोत होते हैं ऊर्जा के।
कौन कौन से होते हैं? मैंने आपको बताया कौन से होते हैं वर्जित स्रोत, कौन कौन से होते हैं? कोयला होता है, विद्युत होती है और प्राकृतिक गैस होती है। तो इसमें प्राकृतिक गैस दे रखा है, ठीक है। तीन स्रोत होते हैं वर्जित स्रोत, इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया पश्चिम बंकन जो सलाई है वो वक्र का संबंध किस बाजार से है? बताइए। पश्च कह सकते हैं पश्च बंकन सलाई वक्र का संबंध किस बाजार से है, ये पूछा गया है। उनतीसवें क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में देंगे। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? श्रम से होगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा, बी इज राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देने वाले हैं। सूचना औद्योगिकी में एसो कह सकते हैं एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहा जाता है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे, क्या रहेगा इसका? सूचना प्रौद्योगिकी में ऐसी एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहा जाता है? वर्चुअल मेमोरी कहा जाता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां आपसे बोला गया है कि अर्धचालक में उपरोक्त विशुद्धता को मिलाने को क्या कहते हैं? अर्धचालक में जो उपरोक्त जो विद्युत शुद्धता होती है उसको मिलाने को क्या कहा जाता है? सभी लोग बताएंगे अर्धचालक में उपरोक्त विशुद्धता को ब-, मिलाने को क-, क्या कहा जाता है? उसे बोलते हैं स्नेहित। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसमें आपको बताना है, यहां आपसे बोला गया है क्यूटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे होता है? क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे होता है? क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे होता है? आप सभी लोग बताएंगे। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी जलवायु परिवर्तन से, बिल्कुल राइट होगा, जलवायु परिवर्तन से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है ब्राह्म अलकाजी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रसिद्ध ख्याति के हैं? जो ब्राह्म अल, अलकाजी थे वो कौन से क्षेत्र में सबसे प्रसिद्ध ख्याति थे, आपको बताना है। शिख्यातन में कह सकते हैं वो विख्यात किसमें, कौन से क्षेत्र में सबसे ज्यादा विख्यात थे, ऐसे कह सकते हैं। तो आप कहेंगे नाटक के मंच में सबसे ज्यादा थे, वो नाटक मंच ज्यादा करते थे। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है स्कोडा, देखो बोला गया है स्कोडा जिसमें बाजार में अपनी सेडॉन और रैपिड उतारी मूलतः किस देश के ऑटोमोबाइल कह सकते हैं ऑटोमोबाइल निर्माता है? बताओ किस देश के ऑटोमोबाइल निर्माता है? जो स्कोडा है जिसने बाजार में अपनी एक सेडा रैंपिंग उतारी है, उसकी मूलतः किस देश के ऑटोमोबाइल निर्माता है? तो आप सभी लोग बताएंगे। चौंतीस का क्वेश्चन का आंसर जिसने भी दिया है।
कौन से देश के हैं बेटा, किस देश के हैं ऑटोमोबाइल ऑटोमोबाइल निर्माता? तो चेक गणराज्य के। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी परम सत्ता आंसर होगा, डी वाले बिल्कुल राइट होंगे, चेक गणराज्य। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला कमेंट सेक्शन में सभी लोग बताएंगे। सर यहां बोला गया है सत्रिय किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? शास्त्रीय किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, आपसे पूछा गया है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए, क्या रहने वाला है। जिसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट होगा, असम राज्य का है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, इस क्वेश्चन का आप बताएंगे कि कैलाश का प्रसिद्ध शैल कटाई निर्मित मंदिर, ठीक है, स्थित कहां है? जो कैलाश का प्रसिद्ध शैल कटाई निर्मित मंदिर है वो कहां स्थित है, आपसे पूछा गया है। एलोरा अजंता कहां पे होगा बेटा? तो जिसने भी बोला है अजंता में, बिल्कुल राइट होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है। कैलाश का जो प्रसिद्ध शैलाई कटाई निर्मित मंदिर है वो बेटा अजंता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? यदि किसी राज्य के विधानमंडल में बजट गिर जाता है तो क्या होता है, वो किस कारण गिरता है? यदि किसी राज्य के विधानमंडल में बजट गिर जाता है तो क्या होने वाला? तो मुख्यमंत्री सहित मंत्री परिषद को त्याग पत्र देना पड़ता है। तो क्या होता है बेटा, ध्यान से देख लेना क्या होता है। यदि किसी राज्य के विधानमंडल में बजट गिर जाता है तो मुख्यमंत्री सहित मंत्री परिषद को त्याग पत्र देना पड़ता है। इस बात को याद रखना है। Option number C is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, निम्नलिखित में से किस अखबार का गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में संपादन किया था? आपको पता होगा वो था इंडियन ओपिनियन, और कह सकते हैं इंडियन ओपिनियन। ये बहुत इंपोर्टेंट है, ओपिनियन ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है और पूछा जाता है कि इंडियन ओपिनियन गांधी जी ने कब किया गया था, तो अफ्रीका आंदोलन के टाइम ये जारी किया था। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया ए परम सत्य आंसर होगा। ठीक है, इंडियन ओपिनियन, ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए इज राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सबसे बड़ा टापू है, सबसे बड़ा टापू क्या है बेटा? सबसे बड़ा टापू कौन है? सबसे बड़ा टापू कौन सा है बताओ? ग्रीकलैंड। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए परम सत्ता आंसर होगा, ए इज सब बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। चालीसवां क्वेश्चन आप सभी लोग देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? चालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? यहां बोला गया है मीबोमियन ग्रंथि किसमें स्थित होती है, आपको बताना है। ये बेटा आंख में स्थित होती है। ऑप्शन नंबर हम ए की ओर जाएंगे, आंख में स्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? कह रहा है किस शहर में भारत का पहला डाकघर एटीएम खोला गया था? डाकघर एटीएम, एटीएम खोला गया था।
चेन्नई में खोला गया। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां हमारा बयालीसवां क्वेश्चन, सभी लोग आंसर देंगे। बयालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? देखिए बोला गया है कि भारत में, इस बयालीसवें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। यहां बोला गया है भारत में आर्सेनिक समस्याएं मुख्य रूप से किस कारण से हैं? जो आर्सेनिक समस्याएं हैं भारत में, जो आर्सेनिक समस्याएं हैं वो मुख्यतः किस कारण से हैं, आपसे पूछा गया। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बयालीस का सी बिल्कुल राइट होगा। प्रभावित क्षेत्र में भूजल का अत्यधिक दोहन से है। Option number C is right होगा, देख लो सी इज राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां बोला गया है शरीर में श्वेत रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है, जिसे हम डब्ल्यूबीसी बोलते हैं। श्वेत रक्त कणिकाओं को डब्ल्यूबीसी बोला जाता है और इनका जीवन काल दो से चार दिन होता है, दो से चार दिन होता है, ज्यादा नहीं होता। ये रक्त में ही खत्म हो जाते हैं और इनका निर्माण प्लीहा करता है। प्लीहा जानते हो, वो करता है, ठीक है, इसका निर्माण प्लीहा में होता है। और यहां बोला गया है इसका कारण क्या है, शरीर में सुधरने का मुख्य कार्य क्या होता है? मुख्य कार्य होता है इनका रोगों, देखा गया रोगों के विरुद्ध शरीर को रक्षण करना, यही होगा बेटा। ये क्या होता है, हमें रोगों से बचाती है, मतलब हमारे जो रोग होते हैं उनको प्रतिरक्षा प्रदान करती है हमारी बॉडी को, ठीक है। तो मतलब कोई भी बैक्टीरिया आता है तो उसको खत्म करने का कार्य इसका ही होता है, ठीक है, श्वेत रक्त कणिकाओं का। तो याद रखना रोगों के विरुद्ध शरीर का रक्षण करना होता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर बी डी दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा करती है रोगों से, इसका काम होता है डब्ल्यूबीसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, इसको बताइए। यहां बोला गया है और ये ब्लड में ही खत्म हो जाती है, इनकी मृत्यु ब्लड में ही होती है और प्लीहा इसका निर्माण करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? यहां बोला गया अर्थशास्त्र की दृष्टि से यदि बिना किसी को यहां बोला गया बिना किसी को वदरत बनाए किसी और की बेहतरी संभव है तो वह स्थिति कैसी है, ये पूछा गया है। इस क्वेश्चन का आंसर देखो क्या रहने वाला है। जिसने भी ऑप्शन नंबर सी डी दिया है इसका बिल्कुल राइट होगा, ठीक है, कह सकते हैं परेटो श्रेष्ठा बिल्कुल राइट होगा, परेटो श्रेष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन को आप देखेंगे, यहां बोला गया है ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है, जो ग्रीन हाउस प्रभाव का मुख्य अभिप्राय क्या होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट का मुख्य अभिप्राय किससे होता है आपसे बताना है। तो वो होता है वायुमंडल, देखो कह सकते हैं वायुमंडलीय गैसों के कारण सौर ऊर्जा को रोकना। देखो वायुमंडलीय गैसों के कारण क्या होता है, सौर ऊर्जा को रोकना, ये ग्रीन हाउस इफेक्ट का मुख्य अभिप्राय है। ऑप्शन नंबर मतलब परिभाषा है, यही कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। जो जनरल डायर, जनरल डायर थे, जो जलियांवाला हत्याकांड हुआ था, आपको पता होगा जलियांवाला हत्याकांड, ठीक है, जलियांवाला बाग, ठीक है, यहां बोला गया है नरसंहार का एक दोषी था जिसके द्वारा मारा गया था, जिसके द्वारा मारा गया था, ठीक है, तो ये किसके द्वारा मारा गया है आपसे बताना है।
तो वो मारा था बेटा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट होगा आंसर होगा, वो होगा सी, जिसे कहते हैं उधम सिंह। उधम सिंह द्वारा मारा गया था, जो जनरल डायर था, जो जलियांवाला बाग जो कांड हुआ था 1919 में, ठीक है, वो दोषी था, उसी, उस जलियांवाला बाग का मुख्य दोषी वही था। और उसको किसने मारा था ये पूछ लेता है, तो किसके द्वारा मारा गया था जनरल डायर को, वो मारा था उधम सिंह ने, गोली मारी थी। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएगा, जिसने भी सी दिया है परम सत्य आंसर होगा, ठीक है। 13 अप्रैल 1919 में जो जलियांवाला हत्याकांड हुआ था उसकी बात की गई है, ठीक है। और इसे कब मारा था, उधम सिंह ने कब मारा था, 1940 में मारा था, इसे 1940 में गोली मारी थी, ठीक है। इसका मुख्य दोषी यही था जनरल डायर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, जनरल डायर बोलते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, यहाँ बोला गया मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है, बताइए। मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय है वो कहाँ स्थित है? तो आपको पता है मोहन गोरे थे तो गोरखपुर में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है सभी लोग बताएंगे। उत्तर प्रदेश पुलिस के चिन्ह में कौन सा जानवर का चित्र है, आपको बता रहे हैं। <coughs> देखो उत्तर प्रदेश पुलिस है, उसमें आपको दो मछलियां दिखाई देती हैं इस तरीके की, ठीक है, ऐसे होता है, ये दो मछलियां इधर उधर करी हुई दिखाई देती हैं आपको, तो दो मछलियों का चिन्ह है। और बीच में क्या है बेटा, बीच में तीर है, राम जी का जो तीर होता है वो बीच में तीर है, आपको देखा होगा इस तरीके से तीर बना हुआ है बीच में, तो ये मछली होता है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है मछली का, तो ऑप्शन नंबर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, यहाँ आप देखेंगे लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ बोला गया है जीएसटी परिषद द्वारा लॉटरी पुस्तक कह सकते हैं जो पुरस्कार होते हैं, पुरस्कारों के लिए जो निर्धारित नियमित जीएसटी दर कितनी होती है आपको बताना है। जो लॉटरी जो पुरस्कार दिए जाते हैं एक दूसरे को, ठीक है, लॉटरी के लिए, उसके निर्धारित जीएसटी है वो कितनी लगेगी उस उस लॉटरी पे, कितनी जीएसटी लगने के बाद उसको दी जाती है, तो जीएसटी कट की जाती है, तो वो होती है बेटा 28% जीएसटी होती है। ऑप्शन नंबर जिसने सी दिया है बिल्कुल राइट होगा। जीएसटी परिषद द्वारा यह होता है कि लॉटरी किसी व्यक्ति की लगती है तो जो निर्धारित जीएसटी चार्ज होगा वो कितना होगा। मान लो 1 लाख रुपए आपको दिया गया, 1 लाख रुपए की आपकी लॉटरी निकली है, ठीक है, जब आप 1 लाख की निकली है तो आपको 28% मतलब 28,000 रुपए काटने के बाद आपको दिए जाएंगे, मतलब वही आप लगा सकते हो कि आपको 72,000 रुपए लगेंगे, मिलेंगे, 1 लाख की लॉटरी मिलती है तो, तो ये आपको जीएसटी देनी पड़ती है। ये है प्रोसेस। आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है। Thank you for watching this video, bye bye. और हाँ, 8 वाली क्लास में आपको आना है और बाकी 9:30 वाली क्लास हिंदी की चलती है, 8 वाली क्लास जो है रीजनिंग की चलती है, उसको अटेंड करिए। Thank you.